तो फाइनली बहुत ही मेहनत के बाद मैं आज आपके सामने पॉलिटिकल साइंस का सेट वन लेकर आया हूँ। और जो भी स्टूडेंट्स अभी तक हिस्ट्री का सेट वन से लेकर सेट थ्री तक नहीं देखे तो जल्दी से जाकर आप लोग प्लेलिस्ट में देखिए। सेट वन से लेकर सेट थ्री तक मैंने बहुत ही बेटर तरीके से आप लोगों को समझाया हूँ, वहाँ पे आप लोग अच्छी तरह से देखिए। और एग्जाम हॉल आप लोग एग्जाम घुसने से पहले पहले जरूर आप लोग उन सारे सेट को कर लेंगे जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। पॉलिटिकल साइंस के बारे में बाद कौन से सब्जेक्ट के बारे में देखना चाहते हैं जरूर आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कराना भूले। तो चलिए मेरे दोस्तों, पहला जो हमारा क्वेश्चन है कि किसने कहा कि संविधान के बिना कोई राज्य नहीं हो सकता। मेरे दोस्तों क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले जो भी स्टूडेंट्स अभी तक Missile Classes के आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं किए वो जल्दी से Missile Classes के आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर ले। और आर्ट्स का जो स्पेशल कोर्स आप लोगों के लिए लॉन्च किया गया है, जहां पे आप लोगों को एग्जाम 2025 के अकॉर्डिंग सेलेक्टेड क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाएगा। सुबह शाम दोनों टाइम ऑनलाइन Classes होती है। अगर आप चाहते हैं सर कि हम घर बैठे कम पैसा में सारे सब्जेक्ट की बेटर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो मेरे दोस्तों अभी जाएं प्ले स्टोर में Missile Classes के आपको डाउनलोड कीजिए और दो सौ निन्यानवे रुपये में ऑल सब्जेक्ट का बेटर तरीके से तैयारी करना है, ठीक है। कोई दिक्कत होगी इस नंबर पे जो स्क्रॉल हो रही है, इस नंबर पे जो मेरे दोस्तों स्क्रॉल हो रही है नंबर आप लोग हमारे टीम के WhatsApp Number है, इस नंबर पे आप लोग व्हाट्सअप कीजिएगा, हमारी टीम आपको रिप्लाई करेगी, ठीक है भाई। बहुत फैसिलिटी है। इस कोर्स को जब आप ज्वाइन करेंगे ना, बाकी जिसने ज्वाइन कर चुके हैं उनसे एक बार पूछिएगा कि कैसे Classes होती है भाई, ठीक है। एवरीडे Classes होती है, नो टेंशन भाई, आपको अच्छी तरह से क्लास करना है, ठीक है। तो किसी ने कहा कि संविधान के बिना कोई राज्य नहीं हो सकता, तो बताएंगे सर जेलेनिक ने कहा था कि संविधान के बिना कोई राज्य नहीं हो सकता है। 1946 में बनी हमारी संविधान सभा में देसी रियासतों की कुल सदस्य संख्या कितनी थी भाई? तो बताएंगे सर हमारा टोटल था हमारा, याद रखिएगा टोटल अगर आपसे पूछा जाएगा तो 389, लेकिन मेरे दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है ना आप लोगों का कि संविधान सभा में देसी रियासतों की संख्या आपसे पूछा गया है, तो बताएंगे सर हमारा 93 थी। कितना भाई? 93। ये कहाँ चला गया भाई? तो बताएंगे सर ये पाकिस्तान चला गया था। कहाँ पे? पाकिस्तान चला गया जब हमारे देश का बंटवारा हो गया था। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका राइट आंसर हो जाएगी। क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन कर, आ, करके बताऊंगा क्योंकि इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो घबराने की आवश्यकता नहीं, इसलिए जब भी वीडियो को देखे बिना स्किप किए देखे, है ना भाई। चलिए, संविधान सभा के किस तारीख को अपना संविधान को बनाया था भाई? तो बताएंगे सर शुरू काम शुरू किया था। संविधान सभा ने कब संविधान को लागू किया, ये अलग क्वेश्चन हो गया। अरे क्वेश्चन ये है कि संविधान सभा ने किस तारीख को अपना काम शुरू किया था, तो 9 दिसंबर 1946 को, ठीक है भाई। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आते सर अगला क्वेश्चन पे कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन होता है, कौन था भाई? संविधान सभा जब हमारे गठन हो रही थी ना, प्रथम बैठक हुई थी, इस याद रखिएगा मेरे दोस्तों, उसमें हमारा संविधान सभा का अध्यक्ष के रूप में चुना गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन में मूव करते हैं सर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की समिति के अध्यक्ष थे। डॉक्टर भीम अंबेडकर जो थे मेरे दोस्तों, भीमराव अंबेडकर, ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। किसका भाई? प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगी।
किस संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था? तब अपना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रही है आपके एग्ज़ाम पे हर हाल में आएगी मेरे दोस्तों, इसको ध्यान से सुनिएगा। छिहत्तर, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर का मेरे भाई, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगी। संविधान की प्रस्तावना को भारत की राजनीतिक कुंडली किसने कहा थी? किसने कहा था? तो बताएँगे सर के एम मुंशी ने कहा था कि संविधान की जो प्रस्तावना है ना भाई, वो भारत की राजनीति का जन्म कुंडली है। ये किसने कहा था मेरे दोस्त? तो बताएँगे सर, याद रखिएगा, मुंशी जी ने कहा था। किस संविधान से संगति व्यवस्था का नमूना लिया गया? आप सभी को पता है कि भारत का संविधान अलग अलग देशों से लिया गया है, इसीलिए हमारे देश का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा संविधान के रूप में माना जाता है ना भाई। तो देखिए, संघात्मक व्यवस्था जो लिया गया था ना, वो हमारा कनाडा से लिया गया था। कहाँ से? कनाडा से। अमेरिका से क्या लिया गया? मौलिक अधिकार। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया? समवर्ती सूची। याद रखिएगा, ठीक है। ये सब आपको याद रखना एक ही चीज को, खास करके किन देश से क्या लिया गया है, ठीक है। जैसे किस योजना के सिफारिश पर भारतीय संविधान का गठन हुआ था, तो बताएँगे सर कैबिनेट मिशन योजना। कैबिनेट मिशन योजना 1946 के तहत भारत के संविधान का निर्माण किया गया था, ठीक है भाई। चलिए, और कौन सा सब्जेक्ट देखना चाहते हैं इसके बाद जरूर कमेंट करें। साथ ही साथ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक WhatsApp Group का लिंक पड़ा हुआ है, उस WhatsApp Group को आप लोग ज्वाइन कर लेंगे ताकि कोई भी नोटिस आए और जैकबोर्ड के माध्यम से तो मैं सबसे पहले आपको बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। किस दल ने संविधान सभा की बैठक का बहिष्कार किया था? तो मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार किए थे, जो पाकिस्तान ऑलरेडी चले गए थे। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगी, ठीक है। संविधान सभा ने किस तारीख पर यह संविधान अपनाया? तो आपको पता है मेरे दोस्तों, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान अपनाया, पर लागू हुआ था हमारा 26 जनवरी 1950 को। इसको भी याद रखिएगा भाई, ठीक है। काम कब शुरू हुआ था मेरे दोस्तों? 9 दिसंबर 1946 को। याद रखिएगा मेरे दोस्तों, हमारा जो काम संविधान का जो काम शुरू हुआ था उस समय मेरे दोस्तों लगभग हमारे संविधान को बनाने में चौसठ लाख रुपए का खर्चा आई थी। कितना भाई? लगभग चौसठ लाख रुपए का खर्चा हुआ था। दो साल ग्यारह महीना अठारह दिन में बनकर तैयार हुई थी, ठीक है। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास इसका सही उत्तर हो जाएगी। भारतीय सॉरी संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था मेरे दोस्तों 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। राष्ट्रपति की संकटकालीन शक्ति किस देश के संविधान से लिया गया? देखिए मेरे दोस्तों, राष्ट्रपति मतलब आपको जब आप क्लास ट्वेल्व में चले जाएंगे ना तो आपको एक चीज पढ़ना होगा वहां पे, आपातकाल की स्थिति तीन प्रकार का होता है, ठीक है। जो अनुच्छेद नंबर भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन में बताया गया है, तीन सौ छप्पन में बताया गया है और तीन सौ साठ में बताया गया है। तो इन तीनों का जो रिलेशन है मेरे दोस्तों किस संविधान से लिया गया है? तो बताएंगे सर जर्मनी के संविधान से लिया गया है, जम गई मनी, जहां पे याद रखें संकटकालीन, ठीक है। आपातकाल की स्थिति कहां से लिया गया है? जर्मनी से। आपातकाल की स्थिति कहां से लिया गया मेरे भाई? जर्मनी से लिया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन बात है सर, निम्न में से किस देश का संविधान अलिखित है भाई? देखिए भारत का संविधान क्या है? लिखित है। अमेरिका का संविधान क्या है? लिखित है। चीन का संविधान क्या है? लिखित है। लेकिन इंग्लैंड का संविधान मेरे भाई क्या है? अलिखित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, सर्वप्रथम किस देश में संघात्मक शासन व्यवस्था लगाया गया था? तो सबसे पहले लगाया गया था कनाडा में। कहां पे भाई? कनाडा में। ऑप्शन नंबर हमारा डी इसका राइट आंसर हो जाएगी। और मेरे दोस्तों इसके बाद कौन सा सब्जेक्ट देखना चाहते हैं कमेंट करना ना भूलेंगे, ठीक है।
इस संविधान के द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था। मैंने अभी जस्ट बताया था इसका आंसर मेरे दोस्तों कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। कब मेरे भाई? बयालीसवें संविधान संशोधन, याद रखना है मेरे दोस्तों, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगी। आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में अगर मूव करते हैं, अरस्तु ने कुल कितने संविधानों का अध्ययन किया है? जो अरस्तु है भाई, ठीक है, जिसे राजनीतिक विज्ञान का जनक भी कहा जाता है, तो अरस्तु ने कुल कितने संविधान का अध्ययन किए थे? तो टोटल अध्ययन किया था, याद रखिएगा 158। टोटल हमारा कितना भाई? 158। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, संविधान सभा के द्वारा संविधान निर्माण में कुल कितना समय लगा था? दो साल ग्यारह महीना अठारह दिन। खर्चा कितना आई थी टोटल? चौसठ लाख रुपया का, ठीक है। आ, किसने कहा भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है? आखिर ये बात किसने कहा था कि भारतीय संविधान वकीलों का क्या है भाई? स्वर्ग है। ये स्टेटमेंट दिया था भाई जेनिंग्स ने। किसने दिया था? जेनिंग्स ने। मैं उम्मीद करता हूं मेरे दोस्तों कि आपको सारा चीज समझ में आ रही होगी। पर हाँ, ये तो आप लोग SA-1 Exam है, अगर आप चाहते हैं सर फाइनल एग्जाम में हमें अच्छी तरह से तैयारी करना है तो मेरे दोस्तों प्ले स्टोर से Missile Classes को जरूर डाउनलोड कीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद आर्ट्स के स्पेशल कोर्स को आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पे अगर इस कोर्स को आप ज्वाइन करते हैं दो सौ निन्यानवे रुपया देकर, तो यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट का बेटर तरीके से आप लोगों को क्लास प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। सुबह शाम दोनों टाइम ऑनलाइन Classes होती है, वो भी आप लोगों का सिलेक्टेड क्वेश्चन के साथ। तो लेट ना करें, जाएं ज्वाइन कीजिए और ऑनलाइन क्लास का आनंद लीजिए भाई, ठीक है। चलिए सर क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आते हैं सर, संविधान सभा में कुल कितने सदस्य है भाई? संविधान सभा में टोटल अभी मैंने बताया 389 सदस्य है, लेकिन मेरे दोस्तों 93 सदस्य जो थे वो देसी रियासतें थी जो ऑलरेडी चले गए कहाँ पे? पाकिस्तान चले गए, कोई हैदराबाद में रह गए, कोई जूनागढ़ में रह गए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, मूल संविधान में कुल कितने अनुसूचियां है? देखिए मेरे दोस्तों, अगर एक यहाँ पे थोड़ा सा दो क्वेश्चन मैं आप लोगों को ध्यान से बता रहा हूं, उसको सुनिएगा। अगर आपसे पूछा जाएगा मेरे दोस्तों कि अनुसूची संख्या कितनी है जब हमारे संविधान का गठन हो रहा था तब, जब था लगा रहे ना मेरे दोस्तों, तो उस समय बताना है मेरे दोस्तों आठ को, ठीक है। अगर है लगा रहे तो बताना है सर बारह को, चार को जोड़ दिया गया है, ठीक है, चार को जोड़ करके क्या गया है बारह को। अगर वर्तमान समय में पूछा जाएगा कि अनुसूचित संख्या कितना है तो बारह, था कितना आठ को, ठीक है। चलिए सर अगला क्वेश्चन पे आते हैं, मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद है भाई? टोटल अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पंचानवे प्लस है, बस इतना याद रखिएगा, ठीक है। देखिए मेरे दोस्तों, भारत का संविधान तीन चीजों से चलती है। एक होता है सर अनुच्छेद, सुनिएगा भाई, एक होता है अनुच्छेद, एक होता है सर भाग, इंग्लिश में इसको पार्ट बोलते हैं, इसको, इसको हम लोग आर्टिकल बोलते हैं, और एक होता है सर हमारा अनुसूची, अनुसूची। भारत में संविधान में टोटल हमारा अनु-, अनुच्छेद की संख्या तीन सौ पंचानवे प्लस है भाई, भागों की संख्या बाईस है और अनुसूची की संख्या अभी प्रेजेंट टाइम में बारह है भाई, पहले आठ था अब हो गया बारह। इन्हीं तीनों चीज को मेरे देखते हुए हमारे संविधान चलती है भाई, सारा कानून, सारा नियम कानून जो बनती है ना इन्हीं तीनों चीजों से बनती है। तो वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितना भाग है, तो मैंने अभी जस्ट बताया भाई कितना भाग है, बाईस भाग है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किसने विधानसभा में तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था? तो बताएंगे सर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू। और अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा भाई। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को किस योजना के तहत भारत का विभाजन हुआ था? तो बताएंगे माउंटबेटन योजना। क्या बताएंगे सर? माउंटबेटन योजना।
भारत का संविधान कब लागू हुआ? बताइए मेरे दोस्त, भारत का संविधान कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आप सभी को पता है मेरे दोस्तों, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे भाई? तो बताएँगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। क्या था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे भाई? तो याद रखिएगा मेरे दोस्तों, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के प्रथम प्रधानमंत्री राष्ट्रपति भी थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के, याद रखिएगा, स्वतंत्र भारत अगर स्वतंत्र लगा रहे और भारत के साथ प्रथम लगा रहे तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल जो थे ना मेरे भाई, याद रखिएगा लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर, संविधान में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा मिला है? तो हिंदी भाषा का। ठीक है, चलिए सर अगला क्वेश्चन पे आते हैं, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन है भाई? प्रारूप समिति का अध्यक्ष मैंने सेकंड क्वेश्चन में बताया था, याद रखिएगा मेरे दोस्तों, भीमराव अंबेडकर। क्या हो जाएगी? Bhimrao Ambedkar. Option number D हमारा सही उत्तर हो जाएगा। और ऑनलाइन क्लास का आनंद लेना चाहते हैं ना मेरे दोस्त, तो आप लोग बिल्कुल, आप लोग हर दिन ऑनलाइन क्लास चलती है सुबह शाम दोनों टाइम में, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। भारतीय संविधान के निर्माण में कितना रुपया खर्चा आए थे भाई? चौसठ लाख रुपया का, लगभग चौसठ लाख रुपया का। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? संविधान सभा की पहली बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 को। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कहाँ हुई थी? तो बताएँगे सर 9 दिसंबर को होती है, 9 दिसंबर 1946 को होती है। कहाँ पे सर? बताएँगे सर दिल्ली में। कहाँ पे होती है मेरे भाई? दिल्ली में होती है। कहाँ पे? अरे मुस्कुरा के बोलिए ना भाई, दिल्ली में। हाँ आपसे मैं बात कर रहा हूँ भाई। अगला क्वेश्चन बताइए, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी अनुसूची है भाई? वर्तमान में टोटल अनुसूची की संख्या कितना है? बारह। पहले कितना था? था लगा रहे तो बताएँगे सर आठ है, कितना? बारह। तो ये थे सर आप लोगों का क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा का गठन निम्नलिखित में से किस योजना के सिफारिश पर किया गया था? तो बताएँगे सर कैबिनेट मिशन योजना 1946। तो ये थे सर आप लोगों का question, top of the most important question. अगर आप लोग चाहते हैं सर अगला भी हम लोग को जल्दी बताएँ तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करना भूले। मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में।